हेलो दोस्तो मैं विनोद आज आप लोग को मैं बताने जा रहा हूँ SBI card का transaction limit खुद से किस तरह से set किया जाता है ये transactions limit क्या होता है दोस्तो जैसे कि आप ATM card से बैसा निकालते हैं तो उसका limit आप खुद से ही set कर सकते हैं या online shopping करते हैं तो उसका limit खुझ से set कीजिए या आप कहीं से shopping करते हैं दुकान में जाके shopping करते हैं या mall में कुछ खड़िते हैं या restaurant में कुछ खाते हैं ये limit आप खुझ से ही set कर सकते हैं इसके फारिदे यही है दोस्तों कि अगर आपका card कोई खारण वस्खो जाता है तो आपका जो limit set किया गया है उसी limit से जादा कोई भी withdraw नहीं कर सकता है पैसा निकाल नहीं सकता है आपका पैसा कोई निकाल नहीं सकता है तो दोस्तों अगर आपके पास SBI ATM कार्ड या आप SBI debit कार्ड है तो आप इस वीडियो को एक बार देखें जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि SBI कार्ड में किस तरह से आप transactions limit set करेंगे इसके लिए आपको SBI का UNO APP को डाउनलोड करना परेगा अगर आपके फोन में SBI का UNO APP नहीं है तो आप Google Play Store से डाउनलोड कर सकते हैं मेरे यहां देख सकते हैं कि SBI का UNO APP डाउनलोड किया गया है तो सिंपल सा क्या करना है लॉग इन करना है मैं लॉग इन करता हूँ आप अपना UNO SBI कार्ड का एप्स में लॉग इन किजिए SBI का एप्स में लॉग इन करते ही इस तरह का आपका डैस्बूट दिखाएगा डैस्बूट का लेफ्ट साइट का ओपर कॉर्णर में देख सकते हैं मैंने एरो करके दिखाया है त्री डैस जो दिखा रहा उस पर आपको क्लिक करना है इस पर क्लिक किजिए क्लिक करते ही इस तरह का आपके पास मेनु बार आजाए देख सकते ही यह सारे मेनु बार आपके पास आ जाएगा मेनु बार में दोस्तों देखिए सर्विस रिक्वेस्ट दिया है मैंने एरो करके दिया है service request पर click किजिए service request पर click करते ही आपके screen पर इस तरह का interface दिखाएगा दोस्तों अब आप यहां देख सकते है ATM debit card का option दिखा रहा है ATM debit card block या active इस पर आपको click करना है मैंने arrow से दिखाए यह arrow जहां दिखा रहा है ATM या debit card इस पर आपको click करना है इस पर click किजिए click करते ही यह दिखाएगा profile password यानि internet banking profile password आपका यहां पर मांगता है अपना internet banking profile password को यहां पर डाल कर submit किजिए password आनले के बाद दोस्तों दिखेगा इस तरह का दिखाएगा service request ATM या debit card इस तरह के आपके screen पर एक interface आजाएगा अब दोस्तों देखेए यहां पर manage card manage card जो दिया है उस option पर आपको click करना है manage card पर click किजिए manage card पर click करते ही दोस्तों देख सकते है manage debit card आपके screen पर दिखाएगा आपको यहां से अपना account number select कर लेना पड़ेगा card number select करना पड़ेगा फिर देखिए नीचे दिया है manage limit manage limit पर click करना पड़ेगा इस तरह से आप अपना manage limits पर click किजिए क्लिक करते ही दोस्तों आपका manage uses का options आजाएगा manage limits limits can be set in multiple of 5000 का limits से से अफ से कर सकते हैं देखिये ATM का यह पर limit दिया है maximum 40,000 आप चाहे तो जितना setting करना चाहते हैं इंटर new limit आप यहां पर अपना नया limit set कर सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं नया limit नया limit आप जितना चाहें पांच हजार, दस हजार, पंदरह हजार, बेस हजार, जो भी आप चाहते हैं कि उससे ज़्यादा कोई ATM से नहीं निकाल सकते हैं तो आप उसकी हिसाब से यहाँ पर आप रुपीस डाल सकते हैं आपका यहाँ दिखाएगा जितना लिमिट है मैकसिमम दिखाएगा आप जितना कम से कम चाहे निकाल सकते हैं याद रखेगा जितना लिमिट आप सेट किजिएगा उससे ज्यादा आप ATM कार्ट से एटीम से पैसा विड़ो नहीं कर सकते हैं सेगेंड आपका आता है दोस्तों जो बहुत ही इंपोर्टेंट पी ओएस याई-कॉमर्स जो हम लोग ऑन-लाइ कैन या मौल में याशॉबिंग करते हैं यहां पर भी आप अपना लिमीट शेट कर सकते हैं मैकसिमिमुम लिमीट आप नी सेट कर सकते हैं the जितना चाहे फाइब ताउजन से जादा फूद यह जो आप चाहते है इतना ही लिमित में सेट करो अगर मेरा काट कम विस्यूज करता है तो आपको सेट करना है यहाँ पर अमांट डालिए डाल नया अमांट सेट करते हैं दोस्तों आपके मोवाइल पर एक ओटीप आएगा उस विजिस्टर मॉबाइल नमबर दाल कर उसके बास सब्मीट करना है यहां पर एरो दिखाया है उसके बाद तब उस सिंपल सा सब्मिट करना है OTP सब्मिट करते हैं दोस्तों आपके पास सक्सेश्फूल इस तरह का मैसेज आजा है कि आपने जो लिमिट सेट किये है वो लिमिट को यहां पर सेट कर दिया गया इससे ज़्यादा का आप विड्रॉय या ओनलाइन सॉपिंग नहीं कर सकते है तो दोस्तों आज हम लोगों ने देखे किस तरह से SBI डेविट कार्ड यानि कि SBI ATM कार्ड में अपना ट्रांजेक्शन लिमिट खुझ सेट किया जाता है अगर आपको मेरा विडियो अच्छा लगा तो विडियो को लाइक किजिए अगर अभी तग आपने मेरा चैन को सब्सक्राइब नहीं किये तो मैं चैन को सब्सक्राइब किजिए मैं इस तरह का विडियो आप लोग के पास लेकर आता हूँ थैंक यू वर वाचिग इस वीडियो